खबर Ayodhya से ही है, जहाँ रेलवे स्टेशन भव्य मंदिर का आकार ले चुका है। स्टेशन के बाहर लगा धनुष सबके आकर्षण को अपनी ओर केंद्रित करता नजर आ रहा है। देखिए हमारे संवाददाता की EXCLUSIVE रिपोर्ट।
बदल रही है भगवान राम की नगरी। Ayodhya में विकास कार्य लगातार आगे बढ़ रहा है। इस वक्त हम ayodhya station पर मौजूद हैं और आप देखिए, जो स्टेशन कभी जीर्ण शीर्ण और पुरातनता को दर्शाता था, आज अपनी पुरातनता को संजोए हुए ये नवीन आकार ले चुका है। आप देखिए, ये मंदिर के आकार का जो स्टेशन का निर्माण है वो अपने आप में भव्य है, इसके गुंबद भव्य हैं और ये भव्यता यहाँ आने वाले हर किसी को अपनी ओर आकर्षित करती हुई नजर आ रही है। अगर बात करें तो स्टेशन का ये जो निर्माण है, इसके मुख्य द्वार पर आपको धनुष की आकृति दिखाई देगी। इसके साथ ही जब आप अंदर आते हैं तो ये मंदिर के आकार वाले जो गुंबद हैं पूरी राम नगरी को दर्शाते हुए नजर आएंगे। तो ये स्टेशन आकार ले चुका है और इसकी भव्यता को निखारने के लिए जो पिछला कार्य है वो भी लगातार आगे बढ़ रहा है। तो आने वाले दिनों में ये स्टेशन भी लोगों का आकर्षण बढ़ाने वाला है, बल्कि यूं कहें कि अब से ही ये आकर्षण लोगों की आंखों में कहीं ना कहीं एक अलग रूप प्रदान करता हुआ नजर आ रहा है। तो इस स्टेशन के साथ जो इस नगर की अन्य चीजें हैं, जो विकास के अन्य बिंदु हैं, उनसे भी आपका परिचय कराएंगे। हम बताएंगे कि आखिर पुरातन नगरी पुरातनता को संजोते हुए कैसे नवीनता और विकास के पथ पर आगे बढ़ रही है, किस तरह से सपनों की Ayodhya अब मूर्त रूप ले रही है। आखिर वो Ayodhya जिसे पर्यटन का सबसे बड़ा बूम माना जा रहा है, जो आने वाले समय में धार्मिक पर्यटन को सबसे बड़ी धार देने वाली है, उसका स्वरूप कैसा है। तो जो नगर के अन्य हिस्से हैं, नगर के अन्य हिस्सों का जो विकास है, उससे हम आपका परिचय कराएंगे। हम बताएंगे कि आखिर Ayodhya का विकास कैसा है, बदली हुई Ayodhya कैसी है।